नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के 2550 युवाओं को मिला नियुक्ति पत्र। झारखंड में रोजगार और लंबे समय से नियुक्ति का इंतजार कर रहे 2550 युवाओं के लिए गुरुवार का दिन खास रहा। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा पंचायत सचिवों और विभिन्न विभागों के लिए निम्न वर्गीय लिपिक पद के लिए चयनित सांकेतिक रूप से 150 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। चिलचिलाती गर्मी के बीच आयोजित इस नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में पंचायती राज विभाग के अंतर्गत पंचायत सचिव पद पर 1633, राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत निम्न वर्गीय लिपिक पद पर 707, वित्त विभाग अंतर्गत निम्न वर्गीय लिपिक पद पर एक सौ छियासठ, वहीं खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के निम्न वर्गीय लिपिक पद पर 44 चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्य के ग्रामीण क्षेत्र को सशक्त बनाने के लिए हर साल मॉडल पंचायत बनाने वाले पंचायत सचिवों को परिवार सहित विदेश भ्रमण करने की घोषणा की है। वहीं झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के चयनित पंचायत सचिव और निम्न वर्गीय लिपि को नियुक्ति पत्र देते हुए रांची के मोराबादी मैदान में आयोजित कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री ने घोषणा की है। आजसू के संकल्प दिवस पर सुदेश महतो का ऐलान, जून से लगेगी जन पंचायतें। आजसू पार्टी ने गुरुवार को पूरे राज्य में संकल्प दिवस मनाया। इस मौके पर पार्टी सुप्रीमो सुदेश महतो ने रांची के केंद्रीय कार्यालय में आयोजित संकल्प सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि इतिहास को सामने रखकर झारखंड के बेहतरीन भविष्य का निर्माण चुनौती भरा है, लेकिन हम सभी को मिलकर अपनी जिम्मेदारियों और उसूलों पर कायम रहते हुए इस चुनौतियों को हर हाल में पीछे छोड़ना है। इस मौके पर पार्टी सुप्रीमो सुदेश महतो ने इसी महीने यानी जून 2023 से सभी विधानसभा क्षेत्र में जन पंचायतें लगाने की घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि पार्टी कार्यकर्ताओं की यह जिम्मेदारी है कि जन पंचायत जनता के व्यापक हितों में असरदार हो। उन्होंने कहा कि मौजूदा राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में वसूलों और यथार्थ के साथ चलना और समझना जरूरी है। गिरिडीह में हेमंत सोरेन पर बरसने के बाद उड़ीसा गए जेपी नड्डा। झारखंड के गिरिडीह जिले में भारतीय जनता पार्टी की एक सभा को संबोधित करने के बाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जेपी नड्डा गुरुवार को उड़ीसा के लिए रवाना हो गए। शुक्रवार को श्री नड्डा उड़ीसा के झारसुगुड़ा स्थित भाजपा कार्यालय में बरगढ़ लोकसभा क्षेत्र के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक करेंगे। बता दें, उड़ीसा के भवानीपटना में मां मणिकेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना करने के बाद श्री नड्डा का कार्यक्रम है। इसके बाद वह लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम में एक रैली को संबोधित करेंगे। भाजपा के जनसंपर्क अभियान के तहत भवानीपटना में कुछ प्रतिष्ठित हस्तियों से भी मुलाकात करेंगे।
झारखंड में हर साल पाँच मॉडल पंचायत का होगा चयन। राजधानी Ranchi के मोरहाबादी मैदान में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार 22 जून 2023 को 2550 युवाओं के बीच नियुक्ति पत्र बांटा। इसके तहत पंचायती राज, राजस्व, वित्त एवं खाद्य आपूर्ति विभाग अंतर्गत पदों पर नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम में संबोधित करते हुए सीएम ने कहा है कि पहली बार इतनी संख्या में एक साथ युवाओं की नियुक्ति राज्य सरकार कर रही है। इससे पहले भी कई युवाओं को नियुक्ति पत्र सरकार सौंप चुकी है। उन्होंने कहा कि सरकार बनने से पहले जो वादा किए गए थे उसे वर्तमान पूरा कर रही है। इस दौरान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने पंचायत सचिवों से बात करते हुए कहा है कि राज्य में हर साल पाँच मॉडल पंचायत का चुनाव होगा। वहीं पुरस्कार के तौर पर पंचायत सचिव सहित पूरे परिवार को विदेशी दौरे करने का मौका मिलेगा। इससे राज्य के अन्य पंचायत सचिव भी अपनी पंचायतों को मॉडल बनाने के लिए प्रेरित होंगे। जेपी नड्डा की रैली को झामुमो ने बताया फ्लॉप शो। झामुमो ने भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा पर निशाना साधते हुए कहा है कि उनकी गिरिडीह के जनसभा फ्लॉप करार दिया। वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि अगर उनमें हिम्मत है तो मणिपुर जाए, जहां पर उनके विधायक और मंत्री ही वहां की स्थानीय सरकार से इस्तीफा की मांग कर रहे हैं। हिम्मत है तो वे भाजपा के दबंग सांसद ब्रजभूषण सिंह पर कुछ बोले। उनका नाम आते ही तमाम नेताओं के मुंह पर ताले लटक जाते हैं। वहीं बाबूलाल मरांडी का उपहास उड़ाते हुए कहा कि नड्डा समेत भाजपा के केंद्रीय नेता बेकार में झारखंड आकर संपर्क अभियान चला रहे हैं। गिरिडीह में नड्डा की सभा में पाँच हजार लोगों का भी शामिल नहीं होना उनकी बेइज्जती है। साइबर क्राइम पर झारखंड हाई कोर्ट ने आरबीआई से मांगा जवाब। झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र एवं जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में राज्य में होने वाले साइबर क्राइम पर रोकथाम को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान Reserve Bank of India RBI की ओर से अधिवक्ता पांडे नीरज राय ने समय देने का आग्रह किया है। अदालत ने आग्रह को स्वीकार करते हुए आरबीआई से झारखंड में साइबर क्राइम की रोकथाम के उपायों की जानकारी मांगी। अदालत ने 3 अगस्त तक आरबीआई को शपथ पत्र दाखिल करने का निर्देश दिया है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से मौखिक रूप से कहा गया है कि इस मामले में ट्राई नहीं बल्कि आरबीआई की भूमिका है। अदालत ने उन्हें शपथ पत्र दाखिल करने को कहा है। ईडी के सवालों से उलझे कोयला का अवैध कारोबारी इजहार अंसारी। झारखंड में अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने गुरुवार को हजारीबाग के कारोबारी इजहार अंसारी से लंबी पूछताछ की है। उन्हें पिछले हफ्ते ही समन जारी किया गया था। इजहार अंसारी पर आरोप है कि उन्होंने फर्जी कंपनियों के नाम पर कोयला कंपनियों से रियायती दर पर कोयला उठाया और उसे खुले बाजार में बेच दिया। बता दें, कमीशन की राशि तत्कालीन खान एवं भूतत्व विभाग की सचिव पूजा सिंघल तक पहुंचाने का भी आरोप है। ईडी ने इन सभी आरोपों से संबंधित जब इजहार अंसारी से सवाल किए तो वह सवालों में उलझे।
नगरपालिका सेवा प्रतियोगिता परीक्षा की तारीखों में बदलाव। झारखंड नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 ऑनलाइन भरने वाले आवेदन की तारीख में बदलाव किया गया है। प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए अब 28 जून से ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। इसके पहले इस प्रतियोगिता परीक्षा के लिए 20 जून से ही ऑनलाइन आवेदन भरे जाने थे। बता दें, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने बुधवार को ऑनलाइन आवेदन का संशोधित कार्यक्रम जारी कर दिया है। संशोधित कार्यक्रम के अनुसार झारखंड नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन आयोग की वेबसाइट पर 28 जून से 27 जुलाई मध्यरात्रि तक भरे जा सकेंगे। डॉक्टर इरफान अंसारी ने बीजेपी पर कसा तंज, कहा झारखंड को बांग्लादेशी नहीं, भाजपा में हो रही घुसपैठ से है खतरा। झारखंड में आगामी चुनावों में बांग्लादेशी घुसपैठ पर एक प्रमुख मुद्दा होने वाला है। बता दें, इस मुद्दे को लेकर भाजपा नेता लगातार मुखर दिखाई देते रहे हैं। आगामी चुनावों को लेकर भाजपा बीते एक महीने काफ़ी सक्रिय दिखाई दे रही है। भाजपा नेताओं कार्यकर्ताओं द्वारा चलाए जा रहे महासंपर्क अभियान को लेकर सत्ताधारी गठबंधन भी अब सतर्क हो गया। आए दिन विवादों में रहने वाले जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी का ये बयान भाजपा को सत्ताधारी गठबंधन पर हमला करने का मौका दे सकता है। बता दें, जामताड़ा के अपने आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे इरफान अंसारी ने बांग्लादेशी घुसपैठियों पर भाजपा के स्टैंड पर कटाक्ष करते हुए कहा है कि झारखंड को बांग्लादेशियों के घुसपैठ से कोई खतरा नहीं, बल्कि भाजपा में हो रहे बिहार और यूपी के नेताओं के घुसपैठ से खतरा है। जेपी नड्डा ने कहा, कांग्रेसियों को चुभती है मोदी की तारीफ। गिरिडीह के झंडा मैदान में गुरुवार को भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सभा कर केंद्र सरकार की 9 साल की उपलब्धियां गिनाई। बता दें, उन्होंने कहा है कि यहां मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के सेवा सुशासन की बात करने आया हूं। हमारे पीएम बोलते हैं तो दुनिया सुनती है, जब भारत बोलता है तो दुनिया सुनती है। पीएम की दुनिया प्रशंसक है पर कांग्रेस को नहीं भाती, जबकि मोदी ने विकास को आधार बनाया है। कांटा टोली चौक से बहु बाजार तक शुक्रवार से परिचालन पर रोक। राजधानी Ranchi में कांटा टोली में फ्लाईओवर निर्माण को लेकर शुक्रवार से कांटा टोली चौक से लेकर बहु बाजार तक शुक्रवार से सभी प्रकार के वाहनों के परिचालन पर रोक लगा दी गई है। रात 10 बजे से अगले दिन सुबह 6 बजे तक बस, ट्रक समेत अन्य प्रकार के वाहन इस मार्ग से नहीं चलेंगी। बता दें, यह व्यवस्था दिसंबर तक रहने की उम्मीद है। इस संबंध में ट्रैफिक एसपी हारिस बिन जमा ने आदेश जारी किया है। बता दें, ट्रैफिक एसपी हारिस बिन जामा की ओर से जारी आदेश के अनुसार कांटा टोली फ्लाईओवर के लिए खड़े किए गए पिलर में लॉन्चिंग ग्रिडर का कार्य को लेकर शांति नगर से शुक्रवार रात से शुरू किया जाएगा।
झामुमो ने कहा, झारखंड में अब कीचड़ नहीं जो कमल खिलेगा। झामुमो ने जेपी नड्डा के दौरे पर निशाना साधा है। पार्टी के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि बीजेपी अध्यक्ष की सभा में लोगों की भीड़ नहीं पहुंची, इससे समझा जा सकता है कि झारखंड में उनकी स्थिति क्या है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के झारखंड दौरे पर झामुमो ने निशाना साधा है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि जेपी नड्डा के कार्यक्रम में लोगों की भीड़ नहीं थी। उन्होंने कहा कि अब झारखंड की जनता भारतीय जनता पार्टी की असलियत को पहचान चुकी है। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि संपर्कहीन पार्टी जनसंपर्क अभियान चलाएगी तो जनता वहां जाएगी, ये संभव नहीं। अगर भाजपा के नेताओं को जनसभा आयोजित करने के लिए लोग नहीं मिल रहे हैं तो झारखंड मुक्ति मोर्चा अपने कार्यकर्ता भेजकर भीड़ जमा करवा देगी ताकि भाजपा का सामान बचा रहे। वज्रपात की चपेट में आने से दो बच्चों की मौत। Ranchi में वज्रपात से दो बच्चों की मौत हो गई। इस हादसे में एक सत्रह वर्षीय किशोरी गंभीर रूप से घायल है। वहीं इटकी थाना क्षेत्र के झिझरी में यह हादसा हुआ है। बता दें, प्रदेश में मौसम का मिजाज बदल रहा है, लेकिन आसमान से आफत भी बरस रही है। बारिश के दौरान वज्रपात से प्रदेश का कई इलाका प्रभावित है। आकाशीय बिजली से लोग अपनी जान भी गंवा रहे हैं। ताजा मामला Ranchi से सटे बेड़ो का है, जहां गुरुवार को वज्रपात से दो बच्चों की मौत हो गई है। विपक्षी दलों की बैठक में शिरकत करेंगे Cm Hemant सोरेन। बीजेपी को अगले लोकसभा चुनाव में शिकस्त देने के लिए पटना में शुक्रवार को विपक्षी दलों की बैठक हो रही है। इस महाजुटान में जहां कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी के शामिल होने की संभावना है, वहीं झारखंड के मुख्यमंत्री और झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन भी शिरकत करेंगे। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार सुबह Ranchi से पटना के लिए रवाना होंगे और देर शाम Ranchi लौट आएंगे। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आह्वान पर गैर भाजपा नेताओं के इस महाजुटान में बतौर झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन शिरकत करेंगे और लोकसभा चुनाव में झारखंड की सभी चौदह सीटों को जीतने के लिए बनाए गए फार्मूला से अवगत कराएंगे। नमाज कक्ष विवाद मामला, विधानसभा की ओर से हाई कोर्ट में दिया गया जवाब। झारखंड विधानसभा में नमाज के लिए कमरा आवंटित करने के मामले में हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान विधानसभा की ओर से अधिवक्ता अनिल कुमार ने शपथ पत्र के माध्यम से अदालत को बताया है कि इसकी जांच के लिए सात सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया। कमेटी की अब तक जांच पूरी नहीं हुई है, इसके लिए समय दिया जाए। जांच पूरी होते ही कमेटी की रिपोर्ट अदालत के समक्ष पेश की जाएगी। इस आधार पर अदालत ने समय देते हुए पाँच सप्ताह बाद सुनवाई की तारीख तय कर दी है।
Ranchi में जल संकट के खिलाफ सड़क पर बीजेपी। राजधानी Ranchi में पानी की किल्लत को लेकर लगातार समस्या को देखते हुए गुरुवार को भारतीय जनता पार्टी की महानगर इकाई ने हाहाकार यात्रा निकाली है, जिसमें विभिन्न क्षेत्रों के नेता, विधायक और सांसद के साथ साथ भारी संख्या में आम नागरिक भी शरीक हुए। भाजपा की तरफ से सांसद संजय सेठ, विधायक सीपी सिंह, नवीन जायसवाल, पूर्व विधायक राम कुमार पाहन सहित भाजपा के कई नेता मौजूद रहे। बता दें, भाजपा के नेताओं के साथ सभी क्षेत्र के सैकड़ों की संख्या में महिलाएं भी हाहाकार यात्रा में शामिल हुई। एक्सीलेंस सेंटर से खिलाड़ियों के ओलंपिक के सपनों की मिलेगी उड़ान। झारखंड में सरकार ने खेल संस्कृति को विकसित करने की दिशा में पहल की है। इसके तहत अब जूनियर खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने के लिए राज्य सरकार चार और नए एक्सीलेंस सेंटर की शुरुआत इसी सत्र से करने जा रही है। वहीं खेलो इंडिया के तहत केंद्र सरकार भी तीन एक्सीलेंस सेंटर Ranchi में शुरू करने जा रही है। साथ ही आने वाले दिनों में सभी जिलों में एक बड़े खेलो इंडिया सेंटर की भी स्थापना होगी। इस सेंटरों में खिलाड़ियों को आधुनिक और वैज्ञानिक प्रशिक्षण की सुविधा दी जाएगी। बता दें, खेल विभाग के अनुसार इसका खाका इस तरह तैयार किया जाएगा कि ओलंपिक तक खिलाड़ियों की पहुंच आसान बन सके। बकरीद में झारखंड के धार्मिक स्थलों पर कड़ा पहरा, चार हजार अतिरिक्त पुलिस तैनात। बकरीद को लेकर झारखंड में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। हाल के दिनों में सांप्रदायिक तनाव को देखते हुए प्रशासन अलर्ट है। सभी संवेदनशील क्षेत्रों की गतिविधियों पर नजर रखा जा रहा है। बता दें, राज्य में विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर झारखंड पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर राज्य के तेरह जिलों में 26 जून से लेकर 29 जून तक चार हजार अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती की गई है। इसको लेकर आईजी अभियान द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। राज्य के लगभग सभी प्रमुख धार्मिक स्थलों, खासकर मस्जिद व मंदिरों के आसपास सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। कार्यशाला में बोली रामगढ़ डीसी, स्कूल से वंचित बच्चों का कराए नामांकन। बैक टू स्कूल अभियान 2023-24 के तहत रामगढ़ डीसी माधवी मिश्रा की अध्यक्षता में गुरुवार को छत्तर मांडू स्थित टाउन हॉल रामगढ़ में जिला स्तरीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। डीसी माधवी मिश्रा, जिला परिषद अध्यक्ष सुधा चौधरी, उप विकास आयुक्त रोबिन टोपो, सांसद प्रतिनिधि इला रानी पाठक सहित अन्य अतिथियों का पौधा देकर स्वागत किया गया, जिसके उपरांत सभी ने दीप प्रज्वलित कर विधिवत रूप से कार्यशाला का शुभारंभ किया। कार्यशाला के दौरान अतिरिक्त जिला कार्यक्रम पदाधिकारी मोनिदीपा बनर्जी ने पीपीटी प्रेजेंटेशन के माध्यम से स्कूल रू आर तेईस चौबीस के उद्देश्य पर प्रकाश डाला।
पलामू उपायुक्त ने की बैठक। मतदाता सूची विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम को लेकर गुरुवार को डीसी सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी अंजनेयुलु दोड्डे ने समाहरणालय स्थित अपने कार्यालय वेश्यम में सभी राजनीतिक दलों के अध्यक्ष सचिव के साथ बैठक की। डीसी ने बताया कि 17 अगस्त 2023 से 30 नवंबर 2023 तक मतदाता सूची विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इस दौरान 1 जनवरी 2024 तक जिन व्यक्तियों की आयु 18 वर्ष या 18 वर्ष से अधिक है, वह अपना नाम मतदाता सूची में दर्ज करा सकते हैं। विस्थापन के मुद्दे पर 27 जून को राजभवन घेरेगा वाम दल। झारखंड विस्थापन नीति और विस्थापित लोगों की समस्याओं के मुद्दे को लेकर वाम दल के सभी सहयोगी 27 जून को राजभवन का घेराव करेंगे। वहीं नवंबर दिसंबर में राजधानी Ranchi की सड़कों पर झारखंड के लाखों विस्थापित प्रदर्शन करेंगे। उक्त बातें सीपीआई के वरीय नेता और हजारीबाग के पूर्व सांसद भुवनेश्वर प्रसाद मेहता ने गुरुवार को पत्रकार सम्मेलन में कही है। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से झारखंड में जल, जंगल और जमीन की लूट मची हुई है, उसे आम जनमानस में सरकार के प्रति आक्रोश है। झारखंड के हजारीबाग, चतरा, dumka, गोड्डा जैसे जिलों में तीन लाख हेक्टेयर भूमि पर अवैध तरीके से कब्जा किया गया। इसका न तो ग्रामीणों को मुआवजा दिया जाता है और न ही उन्हें विस्थापन नीति के तहत कहीं बसाया जाता है। झारखंड हाईकोर्ट ने पेड़ों की अवैध कटाई मामले में सीआईडी से मांगी रिपोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट ने पलामू सहित कई जिलों में लॉकडाउन के दौरान जंगलों में पेड़ों की अवैध कटाई मामले की जांच को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र एवं जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मामले की सुनवाई के दौरान प्रार्थी एवं राज्य सरकार का पक्ष सुना। राज्य सरकार की ओर से स्पष्ट जवाब नहीं मिलने पर खंडपीठ ने पेड़ कटाई की सीआईडी जांच से संबंधित स्टेटस रिपोर्ट की दायर करने का निर्देश दिया। आकाशीय बिजली से सावधान व सुरक्षित रहने के लिए दामिनी ऐप। आकाशीय बिजली एक प्राकृतिक आपदा है, इसे रोका नहीं जा सकता, लेकिन जागरूकता अभियान के माध्यम से लोगों को सतर्क कर उनकी जान जरूर बचाई जा सकती है। उक्त बातें कृषि विज्ञान केंद्र के मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर राजन चौधरी ने कही है। उन्होंने कहा है कि बरसात में आकाशीय बिजली न सिर्फ मानव जाति के लिए खतरा है, अपितु सभी जीव जंतुओं के लिए घातक है। उन्होंने बताया कि प्रत्येक वर्ष बरसात में वज्रपात के कारण कई लोगों की मौत हो जाती है। हाल के वर्षों में भी आकाशीय बिजली को अन्य सभी प्राकृतिक आपदाओं की तुलना में भारत में सबसे अधिक जानलेवा आपदाओं में गिना जाता है। उन्होंने कहा है कि झारखंड में मौसम की स्थिति में अचानक परिवर्तन होना आम बात है। उन्होंने कहा कि वर्ष 2021-22 में बिजली गिरने की देश भर में साढ़े चार लाख के आसपास घटनाएं दर्ज की गई है।
झारखंड में वज्रपात से 27 लोगों की मौत। झारखंड में मानसून आने के साथ ही आसमानी कहर का खतरा भी बढ़ गया है। एक तरफ मानसून के आगमन से लोगों को गर्मी से राहत मिली है, तो दूसरी तरफ राज्य में वज्रपात से लोग अपनी जान भी गंवा रहे हैं। बता दें कि पूरे राज्य में दो दिनों के अंदर 20 और 21 जून को वज्रपात से कुल मिलाकर 27 लोगों की मौत हो गई है। श्रावणी मेले की तैयारी। राजकीय श्रावणी मेला 2023 के दौरान श्रद्धालुओं की सुविधा को लेकर एसडीओ दीपांकर चौधरी की अध्यक्षता में सूचना भवन के सभागार में होटल व धर्मशाला संचालकों के साथ बैठक की गई। उन्होंने होटल धर्मशालाओं के संचालकों को मेले के दौरान अपने प्रतिष्ठानों में सफाई की व्यवस्था और सीसीटीवी कैमरे दुरुस्त रखने, होटल के रेंट चार्ज को प्रदर्शित करने एवं होटल में फूड सेफ्टी से जुड़े सभी मानकों का अनुपालन का निर्देश दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.